हेलो व्यूवर्स, स्वागत है आपका आज के हमारे इस वीडियो में। आज इस वीडियो के तहत हम लोग बात करने वाले हैं Pariksha Pe Charcha के बारे में। Pariksha Pe Charcha जो कि माननीय नरेंद्र मोदी जी का कार्यक्रम हम बच्चों, अभिभावकों और शिक्षकों के साथ मार्च के थर्ड वीक में होने वाला है, इसके बारे में हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे। इस कार्यक्रम में बच्चे यानी कि Students, अभिभावक और Teachers तीनों ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं। पार्टिसिपेट करने के तरीका क्या है, उनके सब्जेक्ट्स क्या हैं, एक्टिविटीज़ क्या-क्या करने हैं, कैसे login करना है, कैसे उनको अपलोड करना है, इन तमाम चीज़ों पे हम लोग बात करने वाले हैं। सो बिना स्किप किए इस वीडियो को पूरा देखिए और उसके बारे में हम लोग पूरी बात करेंगे। ये Pariksha Pe Charcha का चौथा एडिशन है जो कि माननीय नरेंद्र मोदी जी के सानिध्य से शिक्षक, बच्चे और अभिभावक तीनों ही इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, जो कि मार्च के थर्ड वीक 2021 में होने वाला है। इस बार का जो कार्यक्रम है ये ऑनलाइन होगा कोविड नाइन्टीन के वजह से। इस कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करने वाले 2000 सेलेक्टेड, यानी कि इस कार्यक्रम में जितने बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे उनमें से 2000 बच्चों का सिलेक्शन होगा और उन सेलेक्टेड बच्चों को डायरेक्ट इस कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। वो डायरेक्टली, यानी कि ये पूरा कार्यक्रम तो ऑनलाइन है, बट 2000 बच्चे इस कार्यक्रम में डायरेक्टली शरीक हो सकते हैं, भाग ले सकते हैं। इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए या एक्टिविटी परफॉर्म करने के लिए आप यहाँ पे जो स्क्रीन पे लिंक दिया हुआ है, इस लिंक के जरिए website पे जा सकते हैं। आप अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू या कंप्यूटर के थ्रू इस website को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद जो तमाम एक्टिविटीज़ हैं उनको परफॉर्म करेंगे और उसके बाद आप की जो एक्टिविटी है जो आपने परफॉर्म की है उसके आधार पर यदि आपका सिलेक्शन होता है तो आपको वहाँ पे जाने का मौका मिलता है। इस एक्टिविटी में Students के तौर पे क्लास 9 से लेकर के 12 तक के Students पार्टिसिपेट कर सकते हैं, यानी कि 9th क्लास से लेकर के 12th क्लास तक के बच्चे इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, Teachers पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उन Students के Parents भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं उनको एनसीईआरटी के डायरेक्टर के द्वारा साइन किया हुआ सर्टिफिकेट मिलेगा। ये सभी पार्टिसिपेंट्स को ये सर्टिफिकेट मिलेगा और जो चुने हुए बच्चे हैं, जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, जो सेलेक्टेड Students हैं, उनको डायरेक्टली पार्टिसिपेट Pariksha Pe Charcha कार्यक्रम में डायरेक्टली पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। साथ ही साथ एक स्पेशल किट के द्वारा उनको रिवॉर्ड किया जाएगा।
Students के लिए यहाँ पे पाँच टॉपिक्स हैं जिन टॉपिक्स पे हम लोग अभी बात करने वाले हैं। जो सबसे पहला टॉपिक है वो है exams like festivals, celebrate them. परीक्षा को एक पर्व के तौर पर हम लोग मनाएँ। परीक्षा एक पर्व है और इसको पर्व के तौर पे ही हम लोग मनाएँ। इसके लिए जो एक्टिविटी है, जो बच्चे को एक्टिविटी करनी है, उनको एक सीन क्रिएट करना है, यानी कि उनको एक पेंटिंग बनानी है जिसमें वो अपने आसपास के लोकल किसी पर्व को दिखाएँगे, उस पेंटिंग के जरिए उस पर्व को लोगों को दिखाएँगे और वो जो पेंटिंग है वो जेपीजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट करने के बाद, जिसकी साइज मैक्सिमम फोर एमबी है, वो चार एमबी तक का जेपीजी या पीडीएफ फॉर्मेट में पेंटिंग बना करके अपलोड करना है। जो दूसरा टॉपिक है India is incredible, travel and explore. इस टॉपिक के तहत आपको करना क्या है, सपोज आपका कोई एक दोस्त है जो तीन दिन की विजिट पर आपके शहर में आता है और उसके इस ट्रिप को आप कैसे यादगार बना सकते हैं। तो यहाँ पे तीन कैटेगरीज हैं, वो कैटेगरीज के तौर पे आपको ये पूरा एक्सप्लोर करना है, इसको लिखना है। इसमें जो सबसे पहला है प्लेसेस टू सी, यानी कि आपके शहर में देखने लायक प्लेसेस कौन-कौन से हैं, उनको बताना है, उनको दिखाना है। तो आपने ये क्या दिखाया, उनको क्या बताया। दूसरा है भोजन से राहत, और तीसरा है याद करने का अनुभव, एक्सपीरियंस टू रिमेंबर। तो इन कैटेगरीज के तहत आपको आपके फ्रेंड्स, जो आपका दोस्त है वो तीन दिन के लिए जो आपके पास आया है, उसके इस पूरे ट्रिप को आप यादगार बनाएँ। तो ये दूसरा टॉपिक है। इस टॉपिक पे आपको पूरा एक राइटअप लिखना है और उसको अपलोड करना है। जो तीसरी एक्टिविटी है as one journey ends another begins, यानी कि एक यात्रा खत्म हुई नहीं कि दूसरी शुरू हो गई। तो यहाँ पे आपको आपके स्कूल जीवन का, यानी कि स्कूल लाइफ का जो मोस्ट मेमोरेबल एक्सपीरियंस है, यानी कि जो बहुत, जो सबसे यादगार अनुभव है, उस अनुभव के बारे में आपको लिखना है। जो चौथी टॉपिक है aspire not to be but to do. तो आकांक्षा ना होना या करना, तो हम लोग इस टॉपिक के बारे में जो बात करेंगे, एस्पायर यानी कि आकांक्षा जो है, if there was no restrictions on resources, अगर रिसोर्सेज पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता और opportunities, what would you do for society and why, submit a writer. तो यहाँ पे यदि जो रिसोर्सेज हैं उन या अपॉर्चुनिटीज हैं उन पे अगर कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं होते तो आप समाज के लिए क्या करते, उसके बारे में आपको लिखना है। और जो पांचवा टॉपिक है बी ग्रेटफुल, तो यहाँ पे आपको एक आभार कार्ड, ग्रेटिट्यूड कार्ड उनके बारे में लिखना है जिनके लिए आप ग्रेटफुल हैं, जिनके लिए आप हमेशा कृतज्ञ हैं, उनके लिए एक ग्रेटिट्यूड कार्ड लिखना है। तो ये पांच टॉपिक हैं विद्यार्थियों के लिए, Students के लिए, नाइन्थ क्लास से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के बच्चों के लिए। इन एक्टिविटीज़ को सबमिट करना है और जो कि डेट मैंने आपको अभी बताया था, ये जो डेट है वो आपका 18 फरवरी जो कि स्टार्ट हो चुका है, बीत चुका है, 18 फरवरी से लेकर के 14 मार्च तक के बीच आपको ये एक्टिविटी सबमिट कर देनी है। Teachers के लिए जो टॉपिक है online education system, its benefits and how it can be improved further. जो आज हम लोग जिस पद्धति से एजुकेशन सिस्टम को कर भी रहे हैं, जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है ये पूरी तरह अभी ऑनलाइन पर डिपेंड है और ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम के तहत ही हम लोग बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं और तमाम चीज़ें, देश और दुनिया की तमाम चीज़ें अभी ऑनलाइन हो रही हैं। तो ये जो ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम है इसके बेनिफिट्स के बारे में लिखना है और इसको फर्दर हम लोग कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं इसके बारे में लिखना है। जो Parents हैं उनके लिए दो टॉपिक्स हैं। जो पहला टॉपिक है your words make your child's world. आपके जो शब्द हैं वो आपके बच्चे के लिए दुनिया बनाते हैं, उनको इनकरेज करना है जैसा कि आप करते आए हैं। Write a story about the vision you share with your child for his or her future. आपको एक कहानी लिखनी है जो आप उनके भविष्य के बारे में, बच्चों के भविष्य के बारे में जो आप शेयर करते हैं, जो आप अपने विजन शेयर करते हैं, साथ ही जो कहानी है उसका पहला सेंटेंस आप बच्चे से लिखवाएं और रेस्ट जो बाकी सेंटेंसेस हैं वो आप खुद लिखें। जो दूसरी टॉपिक है be your child's friend, keep depression away. आप अपने बच्चों के दोस्त बने और उनके डिप्रेशंस को दूर भगाएं। इसमें आपको एक पोस्ट कार्ड लिखना है। Write a post card to your child and let him or her know why they are special. आपको आपके बच्चे को एक पोस्ट कार्ड लिखनी है और उनको बताना है कि वो आपके लिए खास क्यों है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारे एक्टिविटीज़ हैं जिनको आप परफॉर्म कर सकते हैं as a student, as a teacher. और एज ए पेरेंट। तो यहाँ पे मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे इन एक्टिविटीज़ को परफॉर्म कर सकते हैं, आप कैसे इन एक्टिविटीज़ को सबमिट कर सकते हैं। तो आइए हम लोग वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं। तो जो लिंक मैंने आपको दिया था that is innovative India dot my gov dot in, यहाँ पे आप एड्रेस बार पे देख पा रहे हैं, ये जो एड्रेस है इस एड्रेस को एड्रेस बार में टाइप करना है और खोलना है। ये जो आपका स्क्रीन अभी दिख रहा है, ये जो वेबसाइट खुला है, ये Pariksha Pe Charcha का वेबसाइट है। इस वेबसाइट को जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारी जानकारियाँ आ रही हैं। तो यहाँ पे Pariksha Pe Charcha आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे जैसे आप पार्टिसिपेट now पे भी क्लिक करते हैं, तो जैसे ही आप पार्टिसिपेट now पे क्लिक करते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे तमाम जानकारियाँ आ रही हैं। आप अगर यहाँ लेफ्ट पैनल पे देखेंगे तो यहाँ पे पार्टिसिपेट now है, अबाउट पीपीसी, इसके बारे में पीपीसी क्या है, इसके रिवॉर्ड्स क्या है, इनके बारे में थीम्स क्या हैं, गाइडलाइंस फॉर Students, Students के लिए ये पूरा गाइडलाइन दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे Parents और Teachers के लिए गाइडलाइंस दिए हुए हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स दिए हुए हैं। जो डेट है यहाँ पे आप देखेंगे कि स्टार्टिंग डेट जो है वो 18 फरवरी है और एंड डेट जो है वो 14 मार्च है। तो ये तमाम जानकारियाँ यहाँ पे दी गई हैं। इन जानकारियों को आप यहाँ से डिटेल में पढ़ सकते हैं। अभी आपको जो सबसे पहले करना है, इन जानकारी, ये जानकारियाँ जो हैं यहाँ से ले लेने के बाद आपको पार्टिसिपेट now पे क्लिक करना है। जब आप पार्टिसिपेट now पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे तीन ऑप्शंस आ रहे हैं। Students के तौर पे यहाँ पे पहला जो है वो स्टूडेंट, एज ए स्टूडेंट आप पार्टिसिपेट करते हैं, self participation. As a student आप, आप अगर स्कूल आपका पार्टिसिपेट कराता है, टीचर आपको login करके पार्टिसिपेट कराते हैं, तो दो तरह से Students की पार्टिसिपेशन हो सकती है। आइदर स्टूडेंट खुद पार्टिसिपेट करे या स्टूडेंट को टीचर के थ्रू, यानी कि टीचर अपने बच्चों को पार्टिसिपेट कराएँ। दूसरा है Teachers पार्टिसिपेट कर सकते हैं और तीसरा है Parents पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यदि बच्चे खुद से पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो उनको यहाँ पे Students सेल्फ पार्टिसिपेशन, यहाँ पे login टू पार्टिसिपेट, इस पे क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो login का पेज है वो पेज आ जाता है। यहाँ पे आप मोबाइल नंबर, पासवर्ड या ईमेल आईडी और पासवर्ड दे करके आप login कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल फ़ोन पे ओटीपी लेकर के login कर सकते हैं। यहाँ पे login विद ओटीपी है, यहाँ मोबाइल नंबर डालेंगे, login विद ओटीपी डालेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी जाएगा और उस ओटीपी के माध्यम से आप login हो सकते हैं, या फिर आप इनमें से किसी एक सोशल मीडिया के थ्रू login हो सकते हैं, फेसबुक के थ्रू, गूगल के थ्रू, ट्विटर के थ्रू। तो इन तमाम सोशल मीडियाज़ के थ्रू आप login हो सकते हैं। यदि आपने पहले से कोई जीमेल में अकाउंट बना रखा है तो आप इस गूगल के थ्रू भी login हो सकते हैं। आप जी पे क्लिक करेंगे यहाँ पे गूगल पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये वेबसाइट्स, ये आपके कुछ जो जीमेल्स हैं वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। इनमें से जीमेल को सेलेक्ट कर सकते हैं आप। सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे कि जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशंस आ जाएंगे। जैसे सपोज यहाँ पे मान लीजिए स्टूडेंट का नाम और उनका ईमेल आईडी यहाँ पे ले लेगा। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सेलेक्ट करना है वेदर you are mail और फीमेल, तो यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जो भी आपका जेंडर है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। यहाँ पे जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डालेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे क्लास चूज़ करना है। क्लास सेलेक्ट करने में मतलब नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व जो भी आपका क्लास है। इसके बाद आपके पेरेंट का नाम यहाँ पे लिखना है। ठीक पेरेंट के जो क्लास है, क्लास के ठीक नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे स्कूल का डिटेल्स आपको डालना है यहाँ पे, यानी कि स्कूल का नाम, स्कूल किस बोर्ड से है, तो यहाँ पे जो केंद्रीय विद्यालय है वो केंद्रीय विद्यालय चूज करेंगे, नवोदय वाले नवोदय चूज करेंगे। जो प्राइवेट स्कूल है, सीबीएसई प्राइवेट स्कूल्स हैं, तो यहाँ पे जो बच्चे सीबीएसई प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ते हैं, यानी अदर देन केंद्रीय विद्यालय, नवोदय या गवर्नमेंट स्कूल्स, तो वो तमाम बच्चे यहाँ पे सीबीएसई प्राइवेट स्कूल्स पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद उनको अपना एड्रेस यहाँ पे टाइप करना है, जो स्कूल का एड्रेस है वो यहाँ पे उनको लिखना है और उसके बाद यहाँ पे कंट्री चूज़ करनी है। कंट्री के बाद यहाँ नीचे उनको स्टेट चूज़ करना है, जिस स्टेट से वो बिलोंग करते हैं वो स्टेट यहाँ पे उनको चूज़ करना है। स्टेट के बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, जैसे ही वो स्टेट चूज़ करेंगे तो स्टेट चूज़ करने के बाद वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आएगा, तो वहाँ पे उनको डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद यहाँ पे पिन कोड डालना है। पिन कोड के बाद नीचे यहाँ पे आप देखेंगे एक्टिविटी डिटेल्स। इस एक्टिविटी डिटेल्स में आपको यहाँ पे ये आपके लिए पांच टॉपिक्स हैं Students के लिए, वो पांचों टॉपिक यहाँ पे दिख रहे हैं। आप कौन सी टॉपिक पे इवेंट जमा कराना चाहते हैं उसमें से किसी एक टॉपिक को आपको चूज करना है। Exams like festivals, India is incredible, तो जो भी टॉपिक है आप जिस भी बी ग्रेटफुल जिस भी टॉपिक पे आप करना चाहते हैं वहां पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे आपने बी ग्रेटफुल लिया तो यहाँ पे आपको ग्रेटिट्यूड कार्ड लिखना है। यदि आप aspire not to be but to do अगर आप करते हैं तो यहाँ आपको उसके बारे में लिखना है। तो ये एक्टिविटी आपको करना है। यदि आप पेंटिंग्स जो पहला टॉपिक है तो अगर आप पहला टॉपिक करते हैं तो आपको यहाँ पे ब्राउज बटन मिल जाता है, जिसके थ्रू आपको यहाँ पे वो अपलोड करने हैं, जो आपने ड्राइंग्स बनाए उसको अपलोड करना है। बाकी जितने एक्टिविटीज़ आप लेते हैं उन एक्टिविटीज़ के लिए यहाँ पे आपको लिखना है, जो मैंने बताया था अभी टॉपिक में। तो यहाँ पे आप देखिए वो टॉपिक्स हैं, places to see, food to relish और एक्सपीरियंस टू रिमेंबर। तो यहाँ पे आपको तीनों टॉपिक्स के बारे में लिखना है। इसके साथ ही साथ आप माननीय प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री जी से अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, क्वेश्चन टू पीएम, तो वो क्वेश्चन यहाँ पे लिख करके और इसमें आप सबमिट कर सकते हैं। यदि आपका माननीय प्रधानमंत्री जी से कोई क्वेश्चन है शिक्षा से संबंधित, परीक्षा से संबंधित, तो आप उनसे यहाँ पे उस क्वेश्चन को लिख करके पूछ सकते हैं और लास्टली आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो ये हो गया यदि आप स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के तौर पे रजिस्टर करने के लिए। यदि आप यहाँ पे आपको लॉग आउट कर लेना है। यदि आप बतौर टीचर login करना चाहते हैं या आप बतौर पेरेंट login करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको कैटेगरी चूज करनी है। मैं वापस से वेबसाइट खोल रहा हूँ। अब यहाँ पे पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करेंगे। यदि आप एक टीचर हैं तो यहाँ पार्टिसिपेट नाउ टीचर्स वाले कैटेगरी में जा करके पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप तमाम जानकारी यहाँ पे डालेंगे। टीचर का नाम, उनकी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, उनका जेंडर, उनके डेट ऑफ बर्थ। अब वो टीचर जो है वो किस सब्जेक्ट से हैं, तो हिंदी से हैं, इंग्लिश से हैं, मैथ से हैं, सोशल साइंस से हैं, साइंस से हैं, कंप्यूटर साइंस से हैं, फिजिकल एजुकेशन से हैं, या इसके अलावा यदि किसी और सब्जेक्ट से हैं तो एनी अदर पे क्लिक करेंगे। उसके बाद स्कूल का नाम डालेंगे, बोर्ड डालेंगे, जैसे मैंने अभी बताया जो बोर्ड आपको, उसके बाद एड्रेस डालेंगे, फिर यहाँ पे स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड डालेंगे और एक्टिविटी, जो उनकी एक्टिविटी है यानी कि ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम के बारे में यहाँ पे वो, अ, 1500 कैरेक्टर्स में लिख करके और उसके बाद सबमिट करेंगे। तो इस तरह से Students की कैटेगरी में, या आप अगर पेरेंट हैं तो पेरेंट के तौर पे यहाँ पे पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पेरेंट के पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद पेरेंट की जो एक्टिविटी है, यहाँ पे नाम है, मोबाइल नंबर है, जेंडर है, ऑक्यूपेशन है पेरेंट वाले कैटेगरी में आप क्या करते हैं वो ऑक्यूपेशन डालना है। बाकी state, country, district, pin code, ये सारी चीज़ें कॉमन है। अब इसके बाद आपका रिलेशन विद चाइल्ड, आप चाइल्ड के मदर हैं, फादर हैं या कोई अदर गार्जियन है।
फिर अपने वार्ड का नाम यहाँ पे लिखना है, उनका जेंडर चूज़ करना है, क्लास चूज़ करना है और स्कूल का नाम लिखना है, बोर्ड सेलेक्ट करना है, कंट्री, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड। इसके बाद यहाँ पे दो, जो दो टॉपिक हैं तो उन दो टॉपिक्स में से कोई एक टॉपिक चूज़ करेंगे, चूज़ करने के बाद उसके बारे में लिखेंगे और फिर सबमिट करेंगे। तो ये तमाम चीज़ें हैं जिसके थ्रू आपको रजिस्टर करने के बाद अपने एक्टिविटी को पोस्ट करना है। तो मुझे लगता है कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। सो आप जल्दी करके इस वेबसाइट पे जा कर के अपने आप को रजिस्टर करें, login करें, अपनी एक्टिविटी को पोस्ट करें। शायद आप उन 2000 बच्चों में से एक हों जिन, जिनको कि डायरेक्ट उस इवेंट में पार्टिसिपेट करने के लिए बुलाया जाए, या आप वैसे टीचर या पेरेंट हों जिनका कि आर्टिकल सेलेक्ट हो और उनको वहां बुला करके रिवॉर्डेड किया जाए। So thank you for watching the video.